सरफराज को नहीं मिला मौका, बीसीसीआई ने क्यों नहीं दिया मौका, क्या है असली वजह? टीम इंडिया इस वक्त न्यूजीलैंड के साथ वनडे सीरीज खेल रही है। इसके बाद भारतीय टीम को फरवरी में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चार मैचों की टेस्ट सीरीज खेलनी है। वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंचने के लिए टीम इंडिया को ये सीरीज जीतनी होगी। इसके अलावा टीम को अपने टेस्ट मुकाबलों में भी काफ़ी शानदार प्रदर्शन करने के साथ ही फाइनल में जगह बनाने के लिए ये सीरीज काफ़ी महत्वपूर्ण होगी। बहरहाल इन सभी के बीच बीसीसीआई ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ होने वाली टेस्ट सीरीज के आगामी दो मुकाबलों के लिए टीम इंडिया का ऐलान कर दिया गया। इसमें एक नाम गायब रहा, वो था सरफराज खान। इसके बाद सोशल मीडिया पर जंग छिड़ गई कि 25 साल के सरफराज खान को क्यों मौका नहीं दिया गया। इसको लेकर लगातार बाजार काफ़ी गर्म है। क्रिकेट के दिग्गज क्रिकेट पंडित मानते हैं कि सरफराज खान को टीम के अंदर जगह दी जानी चाहिए थी। सरफराज खान घरेलू क्रिकेट में लगातार रन बना रहे हैं, ऐसे में उनकी टीम इंडिया में एंट्री बनती है। सुनील गावस्कर भी सरफराज खान के पक्ष में आए। उन्होंने कहा कि आपको सरफराज खान को मौका देना चाहिए, लेकिन बड़े स्कोर करने के बाद भी और लगातार रन बनाने के बाद भी टीम इंडिया में उनकी एंट्री क्यों नहीं हो रही है, इसकी असली वजह को जानने की कोशिश करें तो सरफराज खान को लेकर उनके फिटनेस पर सवाल किया जाता है। हालांकि सरफराज खान के रिकॉर्ड को देखें तो लगता है कि वह काफ़ी लंबे समय से क्रिकेट खेल रहे हैं, लगातार शतक पर शतक जड़ रहे हैं, तो ऐसे में उनके आंकड़े तो काफ़ी शानदार हैं और वह टीम इंडिया के मिडल ऑर्डर में मजबूती भी दे सकते हैं। लेकिन उनकी फिटनेस को लेकर सवाल किया जाता है कि आखिरकार सरफराज खान की फिटनेस ज़्यादा है नहीं, उनका वजन ज़्यादा है, इस वजह से उन्हें टीम में मौका नहीं दिया गया है। लेकिन टीम में फिटनेस को लेकर यो-यो टेस्ट जैसी फिटनेस टेस्ट शामिल किए गए हैं। हालांकि सरफराज खान अपने वजन पर काम कर रहे हैं, लेकिन अगर उनकी परफॉर्मेंस को देखें तो उनके वजन का असर उन पर पड़ता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। इसके अलावा उम्र को लेकर भी सवाल किया जाता है कि सरफराज खान 25 साल के हैं, इस वजह से उन्हें टीम के अंदर मौका नहीं दिया जाना चाहिए। ऐसे में बड़ा सवाल ये होता है कि शुभमन गिल, ईशान किशन, ऋषभ पंत जैसे जब खिलाड़ी जो सरफराज खान से भी छोटे हैं वो टीम के लिए तीनों फॉर्मेट खेल रहे हैं, तो सरफराज खान टेस्ट टीम में शामिल क्यों नहीं हो सकते हैं। भारत के पूर्व दिग्गज खिलाड़ी सुनील गावस्कर ने भी यही बात कही थी। उनका मानना है कि अगर सरफराज खान की फिटनेस को ही अगर आड़े हाथों लाना है तो आप पतले लड़के ढूंढने के लिए मॉडल को लेकर के आइए। बता दें कि सरफराज खान लगातार रन बना रहे हैं। उन्होंने अब तक घरेलू क्रिकेट में सैंतीस मैचों की चौवन पारियों में तीन हज़ार पाँच सौ पाँच रन बनाए हैं। उनका औसत 80 के करीब का है। इस दौरान तेरह शतक, नौ अर्धशतक भी सरफराज ने अपने बल्ले से लगाए हैं। उनका हाईएस्ट स्कोर भी 301 रन नाबाद है। इसके अलावा सरफराज खान ने पिछले तीन रणजी फॉर्मेट में 100 से ऊपर की औसत से रन बनाए हैं। अगर उनकी पिछली पारियों को देखें तो दिल्ली के खिलाफ 125 रन की पारी, तमिलनाडु के खिलाफ एक सौ बासठ रन की पारी, सौराष्ट्र के खिलाफ पचहत्तर रन की पारी, हैदराबाद के खिलाफ नाबाद एक छब्बीस रन की पारी उनकी बेहतरीन पारियों में से एक रही है। बहरहाल मिडल ऑर्डर में सरफराज खान फिट हो सकते हैं। सरफराज खान को भारतीय टीम में जगह दी जानी चाहिए अगर उनका घरेलू क्रिकेट काफ़ी शानदार है तो, ऐसा तमाम दिग्गजों का मानना है। ऋषभ पंत चोटिल हैं और सरफराज खान को उनकी जगह एक्सपेरिमेंट के तौर पर अपनाया जा सकता है और टीम को वह मजबूती दे सकते हैं। बहरहाल क्या कुछ होगा तो देखने वाली बात होगी, लेकिन सरफराज को लेकर आपकी जो कुछ राय है कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार।